Hello friends, बात करते हैं cost accounting की CA Inter के लिए जब आप cost accounting का paper त्यार कर रहे हैं तो आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कैसे अपनी त्यारी करनी चाहिए देखिए सबसे पहले जब आप course की शुरुआत करें तो मैंने यहाँ पर 3 levels के अंदर पूरे course को divide के है level 1 material labor overhead सबसे पहले आपको यह 3 chapters उठाने चाहिए फिर आपको level 2 standard marginal budget यह उठाने चाहिए देखिए आप कोई भी paper उठा के देख लीजे कम से कम on an average आप देखेंगे कि 50 marks तक का paper इन 6 chapters में से आपका आना ही आना है x, y, z कोई भी teacher बनाए वो 50 marks का content इसमें से directly indirectly पूछे गई plus minus 10% हो सकता है कि हाँ 50 का 48 हो जाए या 52 हो जाए बट आप आप देखेंगे 50 marks का paper इसमें से आए गा ही आएगा उसके बाद आप बात करते हैं rest of the chapters की that is process, joint and by product, operating, contract, cost sheet, cost accounting system, unit and batch तो लगबग 50 number का paper उसमें से आता है तो 25, 25, 50 और 50 आपका हो गया 100 और theory का एक आएगा 20 का तो total हो गया 120 तो अब आप कहेंगे sir 120 number का paper तो एक हमारे पास 24 भी होती है 20 number की और generally बच्चे क्या करते हैं वो theory question को 24 में निकाल देते हैं अब सब कुछ हमारे सामने होते हुए भी हम क्यों cost accounting के अंदर अच्छा target नहीं कर पाते हैं क्यों हम 50 के बारे में ही सोचते रहते हैं 45 के बारे में सोचते रहते हैं तो सबसे पहला कारण है उसका हमारा approach की उसम paper को handle किस तरीके से कर रहे हैं कोई भी chapter random basis पर उठाना शुरू कर देते हैं जो की गलत है आपको जो sequence है वो level में at least decide करना जरूरी है ये आपका sequence होना चाहिए course करने का ये बहुत ज़्यादा जरूरी चीजे हैं जिसकी absence में बच्चों को दिक्कत आती ही आती है फिर level 3 के chapters पर आना चाहिए level 3 के chapters के अंदर क्या है कोई end नहीं है आप कितने भी question practice कर लो हर एक अगला question new होगा तो सबसे पहली चीज तो आपको जब cost accounting का paper आप त्यार कर रहे हैं तो ये ध्यान रखना है आपकी जो priority है सबसे पहली priority ICI module के questions है चाहे वो illustration form में given है चाहे वो आपको पीछे exercise के questions given है किसी भी तरीके से आपको सबसे पहले ICI module ICI module से मान के चलिए लगभग आपके 70% questions जो है वो pick होंगे 70% paper आपको ICI module से देखने को मिलेगा तो जो सिर्फ ICI module के questions बहुत अच्छे से कर लेता है और कुछ भी नहीं करता सिर्फ ICI module कर लिया 70% paper तो hazardous है तो इसका मतलब यह नहीं कि अगला 30 वो करना ही पाएगा अगले 30 के लिए आपको क्या करना है ध्यान से देखे जो ICI का revision test papers है या जो उनके mock test issue होते है ICI की website के उपर ही है या उनके जो past exam है अभी तो दो ही attempt हो है फिलाल ठीक है आप यह RTP mock test और past exam ठीक है इसमें से आपका लगबग आपको 20% paper देखने को मिलेगा revision test paper mock test papers और past exam विसे उसके बाद देखे 10% paper ऐसा होता है जो absolute new questions पंते हैं जो आपको कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेंगे खामा काप market के कोई भी practice कर लेजें वो कहीं पे भी आपको देखने को नहीं मिलने वाले तो 100% paper जो है आपका इस तरीके से design होता है तो मेरे हिसाब से जब आप preparation कर रहे हैं first level पर सिर्फ आपको ICI module करना और कुछ नहीं करना जब आपकी एक बार accounting cost accounting पूरा खतम हो जाए आपने पूरा ICI module खतम कर लिए उसके बाद RTP mock test और past exam पे आई है that's it फिर ICI module revise करी और आपको ज़्यादा मत practice करने की कोशिश करे अननेसेसरी होता है कि ज़्यादा करने से सबसे बड़ी problem जब exam हमारे पास आता है ना तो हमारे पस 2 paper के बीच में सर्फ एक दिन की शुट्टी होती है और आपने इतना ज़्यादा material अगर prepare कर लिया कि आप उसे एक दिन की शुट्टी में revise नहीं कर पाए तो जितनी भी आपने past में मेनत की थी वो सारी की सारी आपके लिए बेकार हो जाती है तो इतना material आप त्यार करेंगे तो at least आप उसे एक दिन के अंदर revise भी कर पाएंगे किसी तरह की आपको कोई दिक्कत नहीं होगी बात आती है theory की जनरली बच्चे कहते हैं कि theory का जो question है वो 20 नमबर का है choice के अंदर निकल जाएगा तो इसे ignore कर देते अपनी thinking भी घ्रम ठीक है आप लोगों की लेकिन I will advise कि at least आपको जो ICI module है वो theory के लिए कुछ points आपको पढ़ने चाहिए या आप वो भी नहीं कर सकते तो जितनी भी आपको RTP, mock test और past exam के अंदर जो भी theory questions है at least वो questions आपको minimum to minimum prepare करने चाहिए और main जो theory questions आपको given है ICI की back side पे वो at least आपको prepare करने चाहिए वो आपके लिए कहीं न कहीं supportive है कहीं बर क्या होता है question इस थरीके का आगया technical कि जो आप नहीं कर पारे देखो 10% paper दो आ नहीं है दो ये भी बड़ा असान होता है लेकिन फिर भी कोई ऐसा question आ गया और क्या पता आपको theory में कोई question आता हो तो वहाँ पर आप इसको भी score कर सकते हैं तो theory को completely ignore ना करें बिल्कुल भी खास कर cost accounting के अंदर इसको आपको पूरा syllabus करने के बाद ही prepare करना है पूरे आपकी cost accounting हो गई ICI module हो गया RTP mock test हो गया सब कुछ हो गया cost accounting आपका क्या मेरा practical wise 100% पूरा जो जो मुझे करना था उसके बाद at least आप daily basis पे 30 minutes theory को देना जरूर शुरू करें और उसके लिए कुछ नहीं करना आपको ICI module को focus करना है और सबसे पहले RTP mock test और past exam में जो भी theory के questions आया है वो prepare करना है और उसके बाद ICI module आप सिर्फ इतना content करके जाएंगे और कुछ भी नहीं करके जाएंगे तो definitely आपका result positive आएगा इससे जादा कुछ भी नहीं है बहुत simple paper आता है cost accounting का और अगर आप सिर्फ जितना मैं बता रहा हूँ इसको पुरी शिदत से कर लेते हैं तो आपके 75 marks कहीं पे भी नहीं गए cost accounting के अंदर आप बड़े अराम से उसके अंदर marks ला सकते हैं problem क्या होता है कि 36 teachers बहतर materials आप focus करना शुरू कर देते हैं इस teacher का यह material कर लो और वही एक सबसे बड़ा problem होता है कि सब कुछ करने के चक्कर में आप कहीं के भी नहीं रह पाते सिर्फ आप ICI module RTP mock test part exam पे focus करिए इससे ज़ाद आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है और chapters का sequence किस तरीके से रखना हम बता दिया जो बच्चे मेरे video lecture से पढ़ रहे हैं उनको इसी sequence के अंदर सारे chapter में लेंगे मैंने सिर्फ ICI module आपको refer किया है और RTP mock test part exam के question ही करवाया इससे ज़ाद कुछ भी नहीं करवाया मेरा course more than sufficient है उससे ज़ाद आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है जिन बच्चों ने ले रखा है बहुत अच्छी बात है और जिनोंने नहीं लिया नीचे link दिया हुआ वो से buy कर सकते हैं बहुत nominal prices में वो available है तेंक्यू सो मुच्च